एक वीडियो मैंने सेट की है आपके लिए और आपको देखने के लिए भिजाई है, आप देखिए और प्यार दीजिए। और अभी मेरा पूरा काम ख़त्म हो गया है और मकेंजल का टाइम हो गया स्कूल से आने का, वो कैसे फोर ओ क्लॉक तक नहीं रहती है, वो जल्दी ही आ जाती है और मैं अभी उसे ले आऊँ और कुछ सब्ज़ी मैंने ऐसे साफ़ कर ली थी। तो सब्ज़ी तो मैंने साफ़ कर ली है, उसका छिलका विलका निकाल लिया है। तो अभी पुदीना भी मैंने साफ़ कर लिया था। तो बकेट में रख के इसे बहुत अच्छे से ऐसे मसल मसल के साफ़ करूँगी। <laughs> तो अभी मैं हनी सॉरी मकेंजल को ले आऊँ और साथ में मैं उसे मेरे पास ना ये तोरी आज बनाने जा रही हूँ। और इसे मैं बनाऊँगी और इसके अंदर चाहिए मुझे आलू आलू के बिना ये अच्छी नहीं लगती। तो आलू ले आती हूँ और कुछ ऐसे गुरलीन बोल रही थी कि मुझे ब्रेड चाहिए सुबह नाश्ते में तो ब्रेड और कुछ और। तो मैं कैंजल को साथ लेके जाती हूँ और ले आती हूँ। और आप भी मेरी वीडियो जो मैंने भिजाई है आपके लिए, उसे प्यार दीजिए, देखिए, एंजॉय करिए। मैं मकेंजल को लेके स्कूल से डायरेक्ट मैं आ गई थी, कुछ सब्ज़ी लेनी थी थोड़ी सी और आलू भी लेने थे और सब्ज़ी आलू एक ही है। और थोड़ा सा सामान मैंने और लेना था, वो आ गई थी और मकेंजल को बहुत खुशी मिल रही थी कि मम्मी आज मुझे डायरेक्ट शॉपिंग ही ले आई है, घर नहीं लेके गई। और ऐसे स्कूल पास में ही है, मैं चल के लेके आती हूँ और देखिए आते ही ये बहुत खुश हो गई, दो चार सामान इसने अपना खुद का लिया था, वो लेके उछल रही है। और मैंने अमेज़ोन पे ये ली थी मसाला दानी और थोड़ी सी हल्की मिल गई है और क्या हुआ कि जो उसके अंदर डब्बियाँ बनी पड़ी है ना, बाहर का फ्रेम बहुत अच्छा जो अंदर की डब्बियाँ हैं ना, दो डब्बियाँ थोड़ी सी ऐसे टेढ़ी हो गई हैं और उनकी वजह से क्या है कि वो सेटिंग नहीं हो रही। एक दिन मैंने निकाल ली तो वो सेटिंग नहीं हो रही थी तो वो पास में मिस्त्री आए हुए हैं, घर में कपबोर्ड बन रहा है फ्रंट के घर में तो मैंने सोचा कि उसे भी सेट करवा लेती हूँ, दे के आई और फिर आ गई थी। और आके आज मुझे क्या करना कि सोफ़े के पीछे मैट से डेली अच्छे से बहुत जाती पूछती हूँ सामने सामने से और आठ दिन के ऐसे बाद संडे संडे नहीं तो कभी ऐसे वीकली मैं क्या करती हूँ कि मैं सोफ़े को साइड करके और दीवान को साइड पे करके मैं पोछा लगाती हूँ और झाड़ू लगा देती हूँ। ऐसे ज़्यादा कचरा वचरा तो नहीं रहता है, थोड़ा सा कुछ रह जाता है। देखिए दो चार दाने ऐसे हैं, कुछ कुछ ना कुछ मकेंजल खाती है, वो ऐसे रह जाता है, मगर हंड्रेड परसेंट क्लीन ही रहता है। और आज वो करना था मैंने तो डीप क्लीन ही बोल सकते हैं इसे। और वो मैं कर रही थी तो एकदम थोड़ा सा ही कचरा निकला था इसके पीछे से। वो भी ना वहाँ से थोड़ा सा सीमेंट का वो कुछ हो रखा है तो उसकी वजह से है शायद, ऐसे और कुछ भी नहीं था। मैं दिन में दो बार झाड़ू लगाती हूँ, पोछा एक टाइम लगाती हूँ, झाड़ू दो टाइम लगाती हूँ, क्योंकि शाम को भी मैं एक बार लगा देती हूँ। पहले तो मैं ऐसे बाहर काम पे जाया करती थी जब, तब तो मैंने कभी नहीं लगाया। बिज़ी रहना सुबह सुबह करके चले जाना। अब क्या है, मैं घर पे रह रही हूँ, लॉकडाउन जब से हुआ है घर पे ही रह रही हूँ तो उसकी वजह से क्या है कि मैं दो बार झाड़ू लगा देती हूँ, खाली बैठी रहती हूँ शाम को तो चलो झाड़ू लगा देते हैं फिर से एक बार तो ठीक लगता है मुझे भी। और सफ़ाई अच्छे से हो जाती है शाम को जब लाइटें लगाती हूँ और और ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये सब सफ़ाई करने का मतलब वही है कि आप अपना मन खुश कर रहे हो। आप नहीं भी कर रहे हो तो भी कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। आपको कौन सा ये सामान बोलने वाला है कि मुझे साफ़ करो। <laughs> वो आपकी खुद की रहती है कि इच्छा कि हाँ इसे जितना हो सके मैं चमकाऊँ, जहाँ फिर मेरे घर में फर्नीचर है या नहीं है, जहाँ सोफ़ा है, जहाँ फिर प्लास्टिक की चेयर है, वो सब मायने नहीं रखती। मायने रखता है कि आपका मन खुश रहना चाहिए और वो आप सफ़ाई कर लोगे तो बहुत अच्छा खुशी मिल जाती है। कुछ लोग नहीं भी साफ़ करें, एक बार ही कर लें तो भी उनको खुशी मिल जाती है कि इंटरेस्ट नहीं रहता है। मगर मैंने देखा है हंड्रेड परसेंट लेडी को बहुत रहता है, कुछ ऐसे रहते हैं बिजी होने की वजह से, नहीं तो कुछ उनको शायद। तो ये मैंने साफ़ कर लिया है एकदम, थोड़ा सा ऐसे निकला था कचरा। और दीवान को भी पहले जो टायर लगे थे ना वो उखड़ गए थे जब शिफ्टिंग की थी, और नए वाले लगाए हैं, थोड़े ऊपर करके लगाए हैं, बड़े वाले लगाए हैं मैंने। और पाँव और वो भी झाड़ू एकदम आगे तक चला जाता है और बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। दीवान यहाँ रखा, रखने से क्या है कि हमारा हॉल बहुत छोटा हो जाता है। तो सबसे इसका ये पंगा है कि <laughs> सुरिंदर ने आना है तो वो बोलते हैं मैंने टीवी देखना रहता है सोफे पे, बेड पे लेट के मुझे चाहिए ये दीवान, तो वो फिर से वहाँ से एक ले आए थे। और मेरा तो मन करता है जो मैंने बेडरूम में रखा है सोफ़ा वो भी साइड में रख दूँ और अच्छा लगेगा। और पूरा टाइम सोफ़े पे बैठा भी नहीं जाता, कभी कभी मन करता है कि हाँ बार बार हम अपने बेडरूम में जाके ही लेटते हैं, और कभी मन करता है किसी, जैसे मैं हनी गुलिंग के रूम पे भी जाके लेट जाती हूँ, मगर यहाँ टीवी देखते लेटना और अलग बात रहती है, और कुछ ना कुछ खाते बेड पे बैठ के वो भी अलग ही रहता है। और सफाई हो चुकी है, ऐसे तो बहुत नीट रखती हूँ मैं, कैसे बताऊँ आपको, <laughs> बहुत सारी सफाई चलती रहती है मेरी। पूरा दिन अब खाली रहती हूँ, सुबह काम किया और फिर दोपहर का भी मकेंजल और गुरलीन चले जाते हैं, हो जाता है सभी काम सुबह ही हो जाते हैं दस बजे, क्योंकि गुरलीन जल्दी जाती है, सेवन ओ क्लॉक को जाती है। तो हंड्रेड परसेंट टेन थर्टी को मेरा काम पूरा कंप्लीट हो जाता है, आफ्टरनून का भी लंच वंच हो जाता है सब। तो वो दोनों चल जाने के बाद मैं एकदम फ्री रहती हूँ, जो भी मेरा छोटा मोटा काम रहता है मैं वो करती रहती हूँ। और ऐसे अपना टाइम पास करती रहती हूँ। और क्या है, बाकी का काम यही है कि मैं घर को एकदम चमचमाता रखूँ और घर में चमचम शाइन आ रही है जैसे तो मुझे बहुत खुशी मिलती है। ऐसे प्लांट भी। अब भी मैं आ गई थी किचन में और किचन में आज सुबह मैंने बर्तन साफ़ किए नहीं और जब सुबह नाश्ता और लंच, चाय, दूध वो सब एक ही बार होता है तो बर्तन थोड़े से ज़्यादा हो जाते हैं। और आज दो चार बर्तन मेरे नाइट वाले भी थे क्योंकि मेरा मन नहीं कर रहा था साफ़ करने को तो वो भी इकट्ठा हो रखे। और मेरा मेन था कि मैं ऐसे आपको बर्तन साफ़ करते हुए क्यों दिखा रही हूँ और ये सब इसलिए बोल रही हूँ कि कुछ लोगों की किचन बहुत छोटी सी रह हो, रहती है और उनकी जो सबसे मेन रहता है किचन छोटी हो, उसमें हम कबोर्ड बना के बहुत सारा सामान रख सकते हैं। मेन रहता है कि जो आपकी किचन की स्लैब है ना, जिस पे आपने गैस स्टोव रखा हुआ है, उसके पास ही शैंक रहता है और थोड़ी सी जगह रहती है आपको रोटी बनानी है। जैसे हम लोग रोटी डेली बनाते हैं, रोटी चकला बेलना रखना है, आटा रखना है, वो सब। डेली आप राइस खाते हो दो टाइम तो उसकी अलग बात है। जो रोटी खाने वाले रहते हैं उनको चकला, बेलन, आटा और वो जो पाउडर आटे का रहता है वो रखना है, उसके लिए थोड़ी सी स्लैब चाहिए बड़ी सी। तो मेरी देखिए जितने में बर्तन रखे हुए हैं ना, इतनी सी स्लैब है और साइडों में मैंने प्लेट के स्टैंड रखे हुए हैं। वो प्लेट के स्टैंड रखने के लिए भी मेरे कपबोर्ड के अंदर जगह नहीं है और वो भी मुझे वहीं रखना है। चकला बेलन का स्टैंड है, वो भी साइड में मैंने रखा हुआ है। वो चकला बेलन का स्टैंड और दो प्लेट का एक स्टैंड वो वहीं रहता है और ऑयल के जो रहती हैं बॉटलें वो भी साइड में मैंने रखी हुई हैं और इस तरफ का मेरा इतना ही स्लैब है जिसमें मैंने रोटी बेलन सब कुछ रखना है। और जब मेरे बर्तन गंदे हो जाते हैं तो वो गंदे बर्तन कैसे रखने हैं, थोड़े लोगों को ये भी समझ नहीं आता। और लोगों को तो क्या, मेरी गुरलीन को भी दो प्लेट बोल दूँ ना साफ़ कर तो उसे समझ नहीं आते कहाँ गंदे रखूँ और कहाँ साफ़ रखूँ। तो जैसे मैंने शैंक में पहले रखे थे ना गंदे बर्तन, वो सारे ही मैंने पानी के साथ साफ़ करके स्लैब के ऊपर रख लिए और जो भी उनकी गंदगी थी, जूठन थी, साफ़ कर ली। और उसके बाद फिर से मैंने शैंक को अच्छे से मांज के फिर सर सर्फ जो भी साबुन लगाना है बर्तनों को लगा के फिर से मैंने शैंक में रखी और अपना जो जाली थी फिर रख के फिर मैंने साफ़ कर करके फिर इसमें रखे। तो देखिए छोटी सी स्लैब में मैंने इतने सारे बर्तन साफ़ कर लिए और इधर उधर रखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, मगर उनको तरीका था एक के गंदे बर्तन इस तरफ रखने हैं, फिर से साफ़ करके इस तरफ रखने हैं। वो एक छोटा सा मेरा दिमाग में मैंने सेट करके रखा है कि मेरी छोटी किचन है, मैंने कैसे इसको संभालना है। और देखिए ढेरों बर्तन साफ़ हो गए, ऐसे नहीं है कि मैंने इधर उधर रखे थे, वहाँ ही शैंक में थे और स्लैब में थे। तो उस तरफ़ तो देखिए प्लेट का स्टैंड है, चकला बेलन है तो इस तरफ़ ही है जो भी है। तो अब मेरा गैस स्टोव साफ़ साफ़ ही है, थोड़ा सा और करना पड़ेगा <laughs> और ऐसे नहीं कभी कभी दूध उबल जाए, नहीं तो कुछ आयल वाइल गिर जाए ना, उसमें ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो देखिए गंदे बर्तन कैसे लगते हैं और साफ़ बर्तन कितने अच्छे लग रहे हैं अब। अब ये बर्तन जो मैंने साफ़ किए ना, सामने विंडो खोल दूँगी, शाम चार बजे तक अच्छी कड़क धूप आती है और सूख जाएँगे। फिर मैं चार बजे की जो चाय पीऊँगी ना, चाय रख के गैस पे फिर मैं इनको सबको अपनी अपनी जगह पे रखूँगी। अभी फ़िलहाल सुबह के ऐसे ग्यारह बज रहे हैं, आज थोड़ी लेट हो गई, ग्यारह हो रहा है टाइम, और चार बजे इनको फिर से मैं ठिकाने लगाऊँगी जहाँ जहाँ इनकी जगह है, और पास में रख लूँगी अपनी फोर ओ क्लॉक को जो मैं चार बजे चाय पीती हूँ वो। तो देखिए किचन कितनी चमचमा गई है और बर्तन यहाँ ही रहेंगे और अच्छी लग रही है, मुझे खुशी मिल रही है कि <laughs> और थोड़े से काम थे आज। आज जो भी काम आपको दिखा रही हूँ ना पेंडिंग थे, और जैसे मैंने वो डीप क्लीन की है और वो भी ऐसे कुछ दिन हो रहे, दस दिन मैंने अच्छे से नहीं से सोफ़े को साइड में किया, नहीं तो मैं ऐसे पाँच छः दिन के बाद सोफ़े को साइड में करके कर लेती हूँ। और आज मेरे कपड़े भी थोड़े से ज़्यादा हो रखे हैं, चार दिन के कपड़े हैं, ये आयरन करने हैं अभी, तो ये भी थोड़ा दम लगने वाला है। आज तो ऐसे सुबह सुबह <laughs> बहुत भारी भरकम काम ही कर रही हूँ। जो डेली छोटे मोटे रहते वो तो हो गए थे, ये तीन चार काम है, ये पूरा दिन लगा आज मेरा इन्होंने ख़त्म कर दिया। अभी वो सब करते करते अभी मेरे को ट्वेल्व थर्टी हो रहे हैं। आज तो ऐसे लगता है दो मिनट में ऐसे जब काम करके थोड़ा टाइम रेस्ट ले लेती हूँ, आधा घंटा वो भी नहीं होएगी और ऐसे ही पूरा दिन चलता रहेगा। तो ये कपड़ों को भी वन आवर हो जाएगा आयरन करते करते। और ठीक है, कभी कभी पूरा दिन डेली डेली वही दिन नहीं रहता है, हर दिन चेंज होता है। और कपड़े हो गए थे मेरे प्रेस और थोड़ा सा मैं रेस्ट ले लिए। और अब सब जो कपड़े हैं ना गुरलीन के अलग कर दूँगी, मैकेंजल के अलग और अपने अलग थोड़े से दो तीन शर्ट सुरिंदर की थी और वो भी अलग कर दूँगी, सबके अलग अलग जगह पे रख दूँगी। और अब फिर से मैं किचन में आ गई थी और मेरी मलाई भी बहुत सारी इकट्ठा हो रखी थी, तो ये कम से कम दस पंद्रह दिन की मलाई है। तो मैंने सोचा अब इसका मेरा घी ख़त्म हो रखा था तो मैंने सोचा इसको भी कर लेती हूँ सेट। और कढ़ाई में मैंने जमा करके रखी थी और जो वो बड़ी सी बाटी है ना स्टील की, उसमें रख ली है। दो मिनट में ही मक्खन आ जाएगा। और इसको भी आज गरम करके घी निकालना है। ऐसे सोच रही हूँ कि एक वन के जी मेरा घी निकल आए तो ही अच्छा है।
ऐसे घी निकालना, मलाई को डेली डेली इकट्ठा करना बहुत अच्छा लगता है मुझे। ऐसे लगता है नहीं मालूम क्या कर रही हूँ, बोले तो ऐसे एक अलग ही फील होता है। जैसे मार्केट से घी ले आते हैं फटाफट, ये थोड़ा थोड़ा इकट्ठा करना मलाई को, फिर उसे संभाल के ऐसे घी बनाना, उसकी एक अलग ही फीलिंग है। जो बनाते हैं वही समझेंगे। देखिए घी बन चुका है और मुझे लग रहा है कि वन के जी हो जाएगा, जितना मेरा आइडिया था। वन के जी बोलते हो, नहीं तो लीटर बोलते हो कितना, मैं तो वन के जी बोलती हूँ ऐसे। तो देखिए थोड़ा सा ही कम है, बन गया है, बहुत अच्छा बन गया। फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट ब्लॉग।